Hello friends, welcome to my channel Spirit Education. This is Sujata. Friends, हम vocab सीख रहे हैं और vocab में आज हम वन वर्ड Root word से करेंगे। और आज का हमारा Root word है Phobia. Phobia Root word ये फेयर के लिए आता है, डर के लिए आता है। ये वर्ड से मोस्टली वर्ड पूछे जाते हैं। Phobia Root word important है। आज हम इससे कुछ important word करेंगे फ्रेंड्स। और आप आज की क्लास कुछ स्पेशल होने वाली है, तो ध्यान जरूर दीजिएगा, स्किप नहीं करना, इग्नोर नहीं करना क्लास को फ्रेंड, देखिएगा जरूर, important है सभी वर्ड्स और आपको कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा जो आपके exam में मोस्टली पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो आज हम Root word से vocab करेंगे और ये जो है वन वर्ड में मोस्टली पूछे जाते हैं वर्ड्स जो मैं आपको करा रही हूँ आज, तो ध्यान जरूर दीजिएगा। Let's start. आज का हमारा वर्ड है एक्रोफोबिया। एक्रोफोबिया आज का हमारा वर्ड है और Phobia Root word है और Phobia का मीनिंग होता है फियर। एक्रो जो हाई प्लेसेस होते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से आप याद करेंगे तो वर्ड इजीली याद हो जाएगा। Acrophobia fear of high places, जिन्हें ऊंचे स्थानों से डर लगता है। जैसे टॉप ऑफ बिल्डिंग होती है, हम stands of top of building, हम बिल्डिंग की ऊंचाई पर खड़े होते हैं, बिल्डिंग की बिल्कुल टॉप पर खड़े होते हैं और हमें जब नीचे देखते हैं तो हमें बहुत डर लगता है। फियर ऑफ हाई प्लेसेस, हमें ऊंचे स्थानों से डर लगता है। जो बहुत ऊंचे स्थान होते हैं, जैसे बिल्डिंग हुई, हम जैसे टावर की छत पर चढ़ जाते हैं तो हम अपने मकान की बहुत, हमारा कई मंजिल मकान है तो हम उसकी टॉप पर चढ़ जाते हैं, तो उससे हमें बहुत ज़्यादा फियर लगता है, डर लगता है। जो भी जितने भी हमारे हाई प्लेसेस हैं उनके लिए ये वर्ड आता है acrophobia, fear of high places. Okay friend, I hope word अच्छे से समझ में आया होगा आपको और सभी वर्ड इंपॉर्टेंट है, ध्यान जरूर दीजिएगा, मैंने important word लिए हैं। नेक्स्ट वर्ड है एरोफोबिया। एरोफोबिया, Phobia हमारी रूट है, फियर के लिए आती है। एरो जो एरो, एरोप्लेन से आप हिंट लगा सकते हैं इस वर्ड का, जो एयर, जैसे एरोप्लेन क्या एयर में, हवा में, ऊपर आसमान में उड़ता है, तो फियर ऑफ एयर, जिन्हें हवा से डर लगता है। एरोफोबिया, एरोफोबिया, एरो, एरोप्लेन जैसे ऊपर आसमान में उड़ता है जब, एरो Phobia एयर से आप इसे याद रख सकते हैं, फियर ऑफ एयर। Phobia हमारा रूट है, डर के लिए आता है फियर, फियर ऑफ एयर, जिन्हें हवा से डर लगता है। जो आसमान में जैसे हम एरोप्लेन में उड़ रहे हैं, हम उसमें बैठे हैं, तो हमें किससे, हमें एरोप्लेन से बहुत ज़्यादा डर लगता है क्योंकि वो ऊपर आसमान में उड़ता है। फियर ऑफ एयर, हवा से डरने के लिए आता है एरोफोबिया। अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वर्ड है एंग्लोफोबिया, एग्लोफोबिया, सॉरी एग्लोफोबिया। एग्लोफोबिया आता है वर्ड, Phobia हमारी रूट है फियर के लिए, और एग्लोफोबिया, एग्लोपेन, जैसे फियर ऑफ पेन, जिन्हें पेन से डर लगता है, दर्द से डर लगता है। जैसे दर्द, हमें डॉक्टर इंजेक्शन लगाते हैं तो हमें दर्द होता है, उससे हमें डर लगता है ना, तो फियर ऑफ पेन, हमें दर्द से डर के लिए वर्ड आता है एग्लोफोबिया। एग्लोफोबिया जो वर्ड आता है फियर ऑफ पेन, डर के लिए आता है।
पेन के लिए आता है फियर ऑफ पेन, जो दर्द से डर लगता है उसके लिए वर्ड आता है एग्लोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है अगोरोफोबिया। अगोरोफोबिया आप वर्ड को तोड़ के याद करेंगे तो वर्ड इजी इजीली याद हो जाएगा। फोबिया आती है फियर के लिए, अगोरो, अगोरो आता है जो ओपन प्लेस होते हैं, जैसे ओपन प्लेस होता है, पब्लिक प्लेस होता है, पब्लिक प्लेस होता है, ओपन प्लेस होते हैं, उनसे हमें डर लगता है। फियर ऑफ पब्लिक या प्लेस जो ओपन प्लेस होते हैं उनसे डर के लिए आता है agoraphobia. Okay friend, I hope word अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। अगोरोफोबिया वर्ड आता है फियर ऑफ पब्लिक, जो जैसे हम पब्लिक में मार्केट में जाते हैं, पब्लिक होती है, ओपन प्लेस होता है, उससे हमें क्या लगता है, डर लगता है, अगोरोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है एंड्रोफोबिया। एंड्रो, एंड्रोज वर्ड आता है मैन के लिए, फोबिया आता है फियर के लिए। तो वर्ड को तोड़ के याद करेंगे, आसानी से याद हो रहा है, समझ में भी आ रहा है। एंड्रो मैन के लिए, एंड्रोज और फोबिया आता है फियर के लिए, फियर ऑफ मेल्स, जो पुरुषों से डर लगता है, andros phobia, androphobia, fear of males, पुरुषों से डर के लिए आता है, मेल से डर के लिए आता है एंड्रोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है ओटोफोबिया। ओटोफोबिया वर्ड आता है ओटो सेल्फ के लिए आता है, स्वयं के लिए आता है, फोबिया फियर के लिए आता है। तो इस तरह से याद करेंगे, फोबिया फियर के लिए, ओटो सेल्फ के लिए आता है। फियर ऑफ सोलिट्यूड, सोलिट्यूड आता है अकेलापन। सोलिट्यूड का मीनिंग होता है अकेलापन, जो अकेलेपन से डरते हैं, अपने अकेलेपन से, जो स्वयं अकेले रहते हैं उनसे उन्हें डर लगता है, अपने अकेलेपन से डर के लिए आता है फियर ऑफ सोलिट्यूड, अकेलेपन से डर के लिए वर्ड आता है ओटोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है बैथोफोबिया। बैथोफोबिया, बैथोफोबिया, बैथो आता है डेप्थ के लिए, गहराई के लिए, बैथोफोबिया आता है फियर के लिए, फियर ऑफ डेप्थ, जिन्हें गहराई से डर लगता है, जो गहराई होती है, जैसे कुआँ होता है, हम कुएँ में नीचे झांकते हैं तो हमें डर लगता है, बहुत ज़्यादा गहराई है उसमें, तो क्या है, हमें फियर ऑफ डेप्थ, हमें गहराई से डर लगता है। नेक्स्ट वर्ड है बिब्लोफोबिया। बिब्लो आता है बुक के लिए और फोबिया आता है फियर के लिए। बिब्लो आता है बुक्स के लिए, फोबिया आता है फियर के लिए। फियर ऑफ बुक्स, जिन्हें किताबों से डर लगता है, बहुत लोग किताबों से डरते हैं, उन्हें किताबें पसंद नहीं होती हैं, बुक्स पसंद नहीं होती हैं उन्हें, डिसलाइक ऑफ बुक्स, वो बुक को क्या करते हैं, नापसंद करते हैं। ओके फ्रेंड, तो बिब्लोफोबिया आता है fear of books. Next word है कैकोफोबिया। कैकोफोबिया, कैको वर्ड आता है हार्स के लिए, अगली के लिए कैको वर्ड आता है, फोबिया आता है फियर के लिए, कैकोफोबिया, जिन्हें अगलीनेस से डर लगता है, फियर ऑफ अगलीनेस, कुरूपता से डर लगता है, वे कुरूपता से डरते हैं, जो अगली होते हैं, भद्दे होते हैं, कुरूप होते हैं, उन्हें उनसे डर लगता है, फियर ऑफ अगलीनेस। इसी से एक वर्ड बना है कैको से, कैकोफनी। कैकोफनी वर्ड भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। कैकोफनी, कैको आता है अगली के लिए और फनी आता, फनी आता है साउंड के लिए। कैकोफनी, जिनकी साउंड कैसी होती है, अगली होती है, भद्दी साउंड होती है, हार्ड साउंड होती है, उसके लिए वर्ड आता है कैकोफनी। और ये वर्ड है हमारा फोबिया। फनी जो रूट आती है वो साउंड के लिए आती है, फोबिया रूट आती है फियर के लिए। तो फियर ऑफ अगलीनेस, कुरूपता से डर के लिए आता है कैकोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है कैटरोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैटरोफोबिया। आज मैंने कुछ ये मैं सीरीज वाइज आपको वर्ड करा रही हूँ, सभी सीरीज वाइज लिए हैं मैंने। आज हमने कुछ ए बी सी के, आज हमने ए बी और सी सीरीज के कुछ वर्ड करे किए हैं। और वर्ड इंपॉर्टेंट है, ध्यान जरूर दीजिएगा, इनको मार्क भी करना और इनको नोट डाउन करते रहना अपनी नोटबुक में। सभी वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कैटरोफोबिया, कैटरो वर्ड आता है डॉक्टर्स के लिए। जब कैटरोफोबिया, फोबिया आती है, रूट आती है डर के लिए, कैटरोफोबिया फियर ऑफ डॉक्टर्स, जिन्हें डॉक्टर से डर लगता है। डॉक्टर से तो मोस्टली सभी डरते हैं, ओके फ्रेंड, क्योंकि डॉक्टर हमें क्या करते हैं, इंजेक्शन लगाते हैं, हमें चेक करते हैं, और बीमारी से सबको डर लगता है, डॉक्टर के पास जाने से सबको डर लगता है, फियर ऑफ डॉक्टर, जिन्हें डॉक्टर से डर लगता है, कैटरोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है साइनोफोबिया। साइनो वर्ड आता है डॉग्स के लिए, आता है वर्ड साइनोफोबिया फियर के लिए, जिन्हें डॉग से, कुत्तों से डर लगता है, fear of dogs, cynophobia. Spelling पर ध्यान जरूर दीजिएगा, cyno C Y N O P H O B I A phobia, cynophobia fear of dogs, जिन्हें कुत्तों से डर लगता है। और नेक्स्ट वर्ड है हमारा क्लेस्ट्रोफोबिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है क्लेस्ट्रोफोबिया, अभी कई बार एग्जाम में पूछा गया है फ्रेंड्स, कई बार, मैनी टाइम्स। क्लेस्ट्रोफोबिया, क्लेस्ट्रो की स्पेलिंग जरूर ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Claustro C L A U S T R O P H O B I A, claustrophobia. जिन्हें कंजेस्टेड एरिया होती हैं, जो बंद बंद प्लेस होते हैं, एकदम भीड़ भाड़ वाले एरिया होते हैं, जैसे बहुत क्राउडेड एरिया होते हैं, जो उन्हें उनसे डर लगता है। Fear of being confined to small place, जो छोटे स्थानों से, छोटी छोटी जगह से डरते हैं, जैसे क्लोज रूम होता है और लिफ्ट होती है, हम लिफ्ट का एग्जाम्पल ले सकते हैं, लिफ्ट से डर लगता है। लिफ्ट में क्या हो जाता है, स्मॉल प्लेस हो जाता है, कंजेस्टेड एरिया हो जाता है, उसमें बहुत लोग होते हैं जिन्हें भीड़ भाड़ से डर लगता है। ओके फ्रेंड, तो क्लेस्ट्रोफोबिया उनके लिए आता है, fear of being confined to small place. I hope आपको वर्ड अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और नेक्स्ट वर्ड है हमारा सेलोफोबिया। सेलोफोबिया वर्ड आता है सेलो ब्यूटी के लिए आता है, फोबिया आता है फियर के लिए, सेलो ब्यूटी के लिए, फोबिया फियर के लिए, जिन्हें एक्सट्रीम फियर अबाउट ब्यूटी, बहुत अत्यधिक डर लगता है अबाउट ब्यूटी, ब्यूटी के लिए अत्यधिक डर लगता है, ब्यूटी को लेकर, सुंदरता को लेकर वो बहुत डरते हैं। जो लोग बहुत सुंदर होते हैं उन्हें अपनी ब्यूटी से डर लगता है। सेलोफोबिया भी अपनी ब्यूटी को लेकर बहुत ज़्यादा फियर में रहते हैं, डर में लगते हैं, एक्सट्रीम फियर में रहते हैं। ओके फ्रेंड, तो आई होप आपको सभी वर्ड अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाने का प्रयास, प्रयास किया है फ्रेंड्स।
और ऐसे ही हम अच्छे वर्ड्स के साथ में आते रहेंगे और मैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और हमारे कुछ Phobia के रूट के मैं अभी ये जो सीरीज हमारी चल रही है इसको कंप्लीट करूंगी और Phobia रूट से मैं आपको सभी वर्ड करा दूंगी। ओके फ्रेंड, और सभी वर्ड आप इनको नोट डाउन जरूर करिएगा, मैं कराती हूँ और अब आपका काम है इनको नोट डाउन करने का। ओके फ्रेंड, तो वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो जाते जाते लाइक जरूर करना, लाइक करना नहीं भूलना। और जो चैनल पर नए हैं और जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें friends. Okay friend, next video में मिलते हैं। खुश रहें, मस्त रहें और ऐसे ही आगे बढ़ते रहें friends. Thanks for watching, take care, bye bye.